कि बन बनाने के लिए सबसे पहले जो है अपन कॉम की साहता से बालों को अच्छे से सोल जा लेंगे इस तरीके से देखिए अगर आपके बार लंबे हैं तो यह बन इजीली बन जायेगा लंबे होने के वज़े से पेन या रबर इसकी जरुवत नहीं रहती है अगर छूटे बाला है तो उसमें पेन चाहिए होगी और रबर भी चाहिए होता है उसके बात कि अगर रहना है इसलिए कर रहे हूं कैकि मुझे मांग नहीं निकालने एगर आपको मांग निकाल के चूड़ा बनाना है तो मांग निकाल के भी बना सकते हैं उसके पात कि अगर ने पूरे बालो को अच्छे से पकड़ लेना है इह देखे फिर उसको इस तरीखे से राउंड करना है ताकि जो है बाल थोड़ी टाइट हो जए लूज ना बने बन इसलिए देखे किस तरीके से मैंने राइट से लेफ्ट की साइड टन किया है इनको एक पर वापस देख लीजिए पूरे बालों को पकड़ना है और राइट से लेफ्ट की साइड घुमाना इस तरीके से ताकि जो है बाल थोड़े टाइट हो जाए उसके जो राइट हैंड होगा उसको यह देखे बालों को इस तरीके से पकड़ना है और राइट हैंड उसको इस तरीके से बालों के नीचे से निकलना है इस तरीके से देख सकते हैं आप बाल जो है पूरे बाल है वह हात के उपर है और हाथ जो है बालों के नीचे रहेगा इस त आफ के अंदर रहे हाथ दीचे डूरों कि आपर रहे हाथ का राउंडॐ हे रहे ह्तों पाल Ofkiसी तरीके सब देख सकते हैं की तो यह की ανα हाथ को ले जाना है पीछे वाली बालह बीचे बीचe से आगे कर लिए हम companymith के ऐगे कर लिए इस गुमाना हैं गंखें कैसी जो बारों का राउंड बन्गया है इसके बाचू पीछे बच्चिंग के बाल देखे manufactured देख जो मत चाहिक अन्गुटी तशयंता से बी करसास करते हैं धंगान करने के लिए इसके अंगंगोठा मैं वापस इस्के अंदर ढाल दूगी देखे और जो पीछी बाल होगतो से उपर की साइड कार लेना है करकी बाकी बाले जो बाल है नहीं को सिसे उपर की साइड कार रही है कि अगर आपके बाद लंबे तो यह नहीं ही बन जाता है चोटे पालों में रहती है यह छोटे पालों में बन नहीं बन पाता है का यड़़ है कि अगर आपके बार लंबे हैं था बहुत इसलिय बना सकते हैं इस तरीके से मुटकी साहते से में आपको पुश करूंगे देखिए इस तरीके से तो यह आपका जूड़ा बन जाएगा बहुत ही एजी वेम है अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेर ज़रू करें